Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. Topic का नाम आपके सामने स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, वेव्स। इसे हिंदी में बोलते हैं तरंग। ओके, तरंग क्या है? एनर्जी जब चलती है तो एनर्जी के चलने का स्टाइल है। तो व्हाट इज तरंग, व्हाट इज वेव, ये केवल एक स्टाइल है। It is style of propagation of energy. ठीक है, आगे बात समझ में? Style of propagation of energy. अगर कोई एनर्जी है उसका एक विशेष प्रकार का स्टाइल है, उसका एक विशेष प्रकार का स्टाइल है। इस प्रकार के स्टाइल को, जो एनर्जी के चलने के स्टाइल को ही वेव बोलते हैं। ये एनर्जी का एक पैटर्न है, चलने का एक तरीका है। और खास बात क्या है इस एनर्जी के चलने में, खास बात क्या है style of propagation of energy में, कि ये जहां से चलेगी और जहां तक चलेगी, जहां से चलेगी जो और जहां तक चलेगी, उसके जो मीडियम के पार्टिकल होंगे वो डिस्टर्ब नहीं होंगे। मीडियम के पार्टिकल अपनी जगह नहीं छोड़ेंगे। समझ गए ना? It is the, it is the style of propagation of energy या it is the type of propagation of energy. Type of propagation of energy. किताबों में आपको यही डेफिनेशन लिखी मिलेगी, type of propagation of energy in which particle of the medium do not travel. समझ में आई मेरी बात? मीडियम के पार्टिकल ट्रेवल नहीं करते, मीडियम के पार्टिकल ट्रेवल नहीं करते। तो एनर्जी के चलने के इस प्रकार के तरीके को आप क्या बोलते हैं? वेव बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको? वेव बोलते हैं। आने वाले समय में हम वेव के टाइप्स के बारे में भी पढ़ेंगे कि वेव कितने प्रकार की हुआ करती हैं, वेव्स के अलग-अलग टाइप क्या होते हैं। वेव एक बहुत बड़ा चैप्टर है बच्चों, इसलिए मुझे इसको बहुत आराम से आपको समझाना पड़ेगा, इसमें जल्दबाजी नहीं चलेगी। तो style of propagation of energy, पहली चीज मन में ये बैठा लिए कि एनर्जी के चलने का एक तरीका, प्रोपोगेशन कह लो या ट्रांसमिशन कह लो, ठीक है। जनरली यहां पर जो एनर्जी हुआ करती है, सामान्य तौर पर ज्यादा से ज्यादा जो एनर्जी ट्रेवल करती है वो मैकेनिकल एनर्जी होती है। कौन सी एनर्जी होती है? मगर आप ये नहीं कह सकते हैं कि केवल ही मैकेनिकल एनर्जी ट्रेवल करेगी, और भी एनर्जी होती है। जैसे फॉर एग्जांपल रेडिएशन, आपने पढ़ा था हीट जो होती है वो रेडिएशन की फॉर्म में आती है। हीट किसकी फॉर्म में आती है?
रेडिएशन
और रेडिएशन क्या है? What is radiation? Radiation is a wave. Radiation is a wave. Heat जो होती है, सन से चलने वाली जो हीट होती है, अर्थ तक पहुँचती है, वो किस फॉर्म में पहुँचती है? रेडिएशन की फॉर्म में है। और रेडिएशन ही वेव है, रेडिएशन ही वेव है। आपने वर्ड सुना होगा, रेडिएशन हो गया है। बड़ा खतरनाक शब्द होता है कि वहाँ पर रेडिएशन हो गया है, मत जाना वहाँ पे। जापान वगैरह में जहाँ पर न्यूक्लियर रिएक्टर हैं, जब वो गलती से खतरे में आ जाते हैं तो कहते हैं वहाँ पर रेडिएशन का खतरा है, मतलब waves ट्रेवल कर रही हैं। क्या कर रही हैं?
Waves.
Waves travel, high density. अगर कभी आप अपने अस्पताल में, अगर आप एमआई रूम के आसपास गए हैं, एमआरआई रूम होता है एक अस्पताल में, ठीक है ना, या एक्सरे रूम होता है, एमआरआई और एक्सरे, ये दो जगह होते हैं, इनमें इस तरीके का सिंबल आपको मिलेगा।
हाँ पंखा वाला।
मिला है आपको?
हाँ।
ऐसा सिंबल मिला रहेगा और ये ब्लैक कलर का रहेगा, येलो के अंदर बना रहेगा।
यस सर
यस, ये सुनो, तो इसका मतलब होता है यहाँ जो ये जो एरिया है यहाँ पर रेडिएशन बहुत ज़्यादा मात्रा में है।
यस
इस एरिया में रेडिएशन बहुत ज़्यादा मात्रा में है और इस एरिया में आपको घुसने को नहीं दिया जाता है। आप बड़े आराम से नहीं कि चलेगा, ये कोई पैथोलॉजी नहीं है कि आप यहाँ पे चले जाएँगे, समझ गए? ये प्रोहिबिटेड एरिया होता है, ठीक।
सर यहाँ रेडिएशन कैसे वो होती है बनती है?
मशीनें होती हैं रेडिएशन की, एक्सरे की मशीन हुआ करती हैं, बोलिए हाँ है ना।
यस।
एमआरआई की मशीन हुआ करती है, जब उनको ऑपरेट किया जाता है तो रेडिएशन एयर में चला जाता है और रेडिएशन यहाँ वहाँ टकरा टकरा करके उसी कमरे के अंदर घूमता रहता है और जब आप आते हैं तो आपको रेडिएशन हार्म कर सकता है, ठीक है ना। तो इनसे दूर रहने की सलाह दी जाती है।
पेशेंट और उनको डॉक्टर को क्यों नहीं हार्म करता?
बिल्कुल करता है, बिल्कुल करता है, हंड्रेड परसेंट करता है, ठीक, हंड्रेड परसेंट हार्म करता है। कभी आप न्यूक्लियर साइंटिस्ट को देखिएगा, वो अपने आप को लेड के कपड़े पहना करके न्यूक्लियर रूम में ले जाते हैं, क्योंकि लेड जो होता है पीबी, वो न्यूक्लियर रेडिएशन को एब्जॉर्ब कर लेता है। क्या कर लेता है?
Absorb.
समझ गए? हम्म। जो न्यूक्लियर साइंस हुआ करते हैं वो बड़ी केयरफुली इनको हैंडल करते हैं, और जो नॉर्मल डॉक्टर भी होते हैं तो भी वो बहुत केयरफुली हैंडल किया करते हैं एक्सरे की मशीनें वगैरह को। वो कभी उसके एक्सपोजर के सामने नहीं आते हैं, वो हमेशा किनारे से खड़े होकर के फिल्म वगैरह ऑपरेट कराया करते हैं, दूर खड़े हो जाते हैं, ठीक।
Yes sir.
फिर भी रेडिएशन तो होता है, कोई कितना भी कुछ कहे खतरा तो रहता है, ठीक ना।
हाँ।
तो मैं आपको इस चैप्टर में जो स्टार्ट करा रहा हूँ, सबसे पहले एनर बता रहा हूँ कि what is wave. Wave is a style. किसका स्टाइल है? एनर्जी के चलने का स्टाइल है। एनर्जी का स्टाइल नहीं है, एनर्जी के चलने का Style है, ठीक है ना, जिसमें मीडियम का पार्टिकल बिल्कुल भी डिस्टर्ब नहीं होगा।
Style.
मीडियम का पार्टिकल बिल्कुल भी डिस्टर्ब नहीं होगा।
नहीं।
चाहे यहाँ से यहाँ तक वेव आ रही है, इसके बीच में क्या कुछ भरा हुआ है, इसके बीच में कहाँ कुछ भरा हुआ है। ये पार्टिकल एम मास का यहाँ पे बैठा हुआ है,
Yes sir.
ये वेव ट्रेवल करके इससे आगे निकल के यहाँ तक पहुँच जाएगी, मगर एम मास का पार्टिकल वहीं का वहीं रहेगा, अपनी पोजीशन को नहीं लीव करेगा।
Yes sir.
समझ गए? अपनी पोजीशन को लीव नहीं करेगा, अपनी पोजीशन को नहीं छोड़ेगा।
नहीं।
हाँ, थोड़ा सा वहाँ पर हल्का सा डिस्टर्ब होगा, आगे पीछे होगा, मगर अपनी जगह को नहीं छोड़ेगा, अपनी जगह को नहीं छोड़ेगा। आइए एक एग्जाम्पल देखते हैं। आपने छत में वगैरह में रस्सी बाँध लीजिए, ये एक टाइट एंड है छत में रस्सी का, और ये दूसरा टाइट एंड है, ठीक। अब आप रस्सी को पकड़ करके बीच से खींचिए, प्लग करिए। बीच से क्या करेंगे? प्लग करेंगे। करा भी होगा आप लोगों ने, यस और नो?
Yes.
ऐसा होता है, यहाँ से आपने पकड़ करके इसको नीचे की तरफ खींच दिया, यस और नो? और जैसे ही आप छोड़ेंगे तो ये जर्क ऊपर की तरफ आएगा, आएगा कि नहीं आएगा?
Yes. Yes sir.
और ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे अप एंड डाउन मूव करेगा। बोलिए यस कि नो?
Yes.
तो आपने इस बात को महसूस किया होगा कि ये जो पार्टिकल है रस्सी का, क्या ये रस्सी का ये पार्टिकल उठ करके यहाँ चला गया कि वहीं पर रहा? ये जो पार्टिकल है अपनी जगह पर रहा ना, बस क्या किया इस पार्टिकल ने?
वापस
ऊपर मोशन किया और नीचे मोशन किया, टू एंड फ्रो मोशन किया। बोलिए ऐसा नो?
Yes sir.
मतलब इस पार्टिकल ने अप एंड डाउन यानी कि टू एंड फ्रो मोशन किया है।
Yes sir.
ऐसे ही यहाँ के पार्टिकल ने भी अप एंड डाउन थोड़ा ऊपर और थोड़ा नीचे मोशन किया। ऐसे यहाँ के पार्टिकल ने भी थोड़ा ऊपर और थोड़ा नीचे मोशन किया। बोलिए ऐसा नो?
Yes sir.
But अपनी जगह को छोड़ा नहीं भाई साहब, ये नहीं कि यहाँ का मास खसक करके यहाँ चला गया हो। तो ये स्पेशल टाइप जो प्रोपोगेशन आपको दिख रहा है जिसमें मटेरियल, मीडियम का मटेरियल अपनी जगह को नहीं छोड़ेगा, ठीक है,
Yes sir.
Clear हो गया।
Yes sir.
अब पार्टिकल जो होता है, पार्टिकल जो होता है वो करता क्या है? पार्टिकल जो होता है वो करता क्या है? पार्टिकल जो होता है उसके पास एक मास होता है, बोलो हाँ है ना, और वो कुछ वेलोसिटी ले लेता है।
Yes
ये सुनो, मास इनटू वेलोसिटी क्या होता है? मोमेंटम। क्या होता है?
Momentum.
जी हाँ।
मोमेंटम। भाई यहाँ से जब कोई वेव होती है तो एनर्जी तो ट्रांसफर होता है, एनर्जी ट्रांसमिट होती है, बट मोमेंटम ट्रांसफर नहीं होता है, क्योंकि मास वहीं का वही रहेगा। समझ गए ना? एनर्जी ट्रांसफर होगी तो आप बोलोगे क्या एनर्जी ट्रांसफर होगी? बोलो यस। क्या मोमेंटम ट्रांसफर होगा? बोलो भाई नहीं, मोमेंटम ट्रांसफर नहीं होगा, क्योंकि मोमेंटम अगर ट्रांसफर होता, मोमेंटम ट्रांसफर कब होता है? जब एम मास की बॉल जाकर के दूसरे से टकराती है, मास तो वहीं का वहीं रुका हुआ है। आ गई बात समझ में? क्लियर हो गया?
यस सर
तो ये है वेव। कभी भी मुझे वेव भूलता है ना तो मैं एक सांप को याद करता हूं। किसको याद करता हूं?
सांप।
सांप को। यहां तो मेरे यहां बहुत निकलते हैं, आप लोगों ने देखा होगा बरसात के समय बड़ी धूम मचा रखी थी, ठीक।
यस सर
और हमारे सांप के जानकार कौन है? पोलसन दादा, ठीक है।
अब तो सर छिपकलियाँ परेशान करेंगी बहुत।
हाँ, अब छिपकलियां परेशान करेंगी। चलिए टॉपिक पे वापस आते हैं। तो सांप जो है, सांप अगर इसको डायरेक्टली डिस्प्लेसमेंट के फॉर्म में अटैक करना चाहे, यहां पर कोई फ्रॉग बैठा हुआ है और सांप इसको डायरेक्टली अटैक करना चाहे तो सोचिए कितना अच्छा होता है ये जा करके सीधे इस पे अटैक करता। बोलो हाँ या ना?
Yes sir
मगर ये सांप का स्टाइल है। ये सांप का क्या है?
चाय।
डांस करते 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 जाके इसको कटकेगा, समझ गए?
Yes sir
तो ऐसे ही ये वेव है। क्या है ये?
वे
तो वेव इज नथिंग, केवल ये स्टाइल है एनर्जी के चलने का। आगे बात मेरी समझ में? तो कभी भी भूले तो इस चीज को याद रखना कि वेव क्या है, केवल स्टाइल है। आप अपने घर जा सकते हो, सीधे जाते हो, कभी-कभी लहरा के भी जाओ। कोई पूछे क्या है ये, बोले ये मेरा स्टाइल है, मैं वेव फॉर्म में जाऊंगा,
एक तो सर टेढ़ा होके चलना।
राइट, एनीथिंग, कुछ भी हो सकता है। तो टॉपिक पे वापस आते हैं। अब हम पढ़ते हैं कि अगर कोई, सबसे पहले टाइप ऑफ वेव की बात करते हैं। Type of wave, type of wave की बात करते हैं कि वेव कितने प्रकार की होती हैं। वेव दो प्रकार की होती हैं। वेव दो प्रकार की होती हैं। एक जिनको मटेरियल रिक्वायर्ड होता है, जिनको मटेरियल रिक्वायर्ड, मटेरियल मतलब बोले भाई साहब तो मीडियम, मटेरियल मतलब मीडियम जिनको रिक्वायर्ड होता है।
रिक्वायर्ड मीडियम
और एक ऐसी वेव होती है जिनको मीडियम रिक्वायर्ड, मीडियम नॉट रिक्वायर्ड.
नहीं होता है।
तो ऐसी वेव जिनको मीडियम रिक्वायर्ड होता है, उनको वेव्स को, उन वेव को हम लोग बोलते हैं मटेरियल वेव। कौन सी वेव बोलते हैं?
मटेरियल
मटेरियल वेव। गलत बोल गया, उनको हम बोलते हैं मैकेनिकल वेव। कौन सी वेव बोलते हैं?
मैकेनिकल
जी हाँ, मैकेनिकल वेव बोलते हैं ऐसी वेव्स को।
ठीक है?
Yes
और ऐसी वेव जिनको मीडियम रिक्वायर्ड नहीं होता है, उनको हम बोलते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव। क्या बोलते हैं हम उसको?
electromagnetic
इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव। ये किससे बनती हैं? ये चार्ज के ऑसिलेशन से बनती हैं। ये चार्ज के डांस से बनती हैं। किससे बनती हैं? चार्ज के डांस से।
dance
ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है। ये टोटल सात प्रकार की होती हैं और जब चार्ज डांस करता है तब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव बनती है। ट्वेल्थ क्लास पूरा संसार है आपका इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का। ये जो रेडियो, मोबाइल, सेलुलर सिस्टम, जो वायरलेस सिस्टम पूरा संसार में चल रहा है, समझ गए ना?
yes
टाटा स्काई, इसको लगा डाला तो लाइव झींगा लाला, जितना भी आप देख रहे हैं सब कुछ, समझ गए? ईमेल, फैक्स, ये सब इसी का कमाल है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का। ठीक, क्लियर हो गया? और यही वो सिद्धांत है जिसने बैंड बजाई थी रदरफोर्ड की, याद कीजिए वो क्या था वो सिद्धांत। रदरफोर्ड ने कहा था कि इलेक्ट्रॉन जो है वो स्टेशनरी ऑर्बिट में चक्कर लगाते हैं। बोलिए हाँ है ना, चक्कर लगाते हैं
ji sir.
ऐसे। तो मैंने आपको बताया था कि सर्कुलर मोशन कैसा मोशन होता है? एक्सेलरेटेड मोशन। कैसा मोशन होता है? होता है कि नहीं होता? तो जब इलेक्ट्रॉन डांस कर रहे होंगे, क्या कर रहे होंगे इलेक्ट्रॉन? डांस। अरे डांस ही तो है भाई, यहाँ से यहाँ घूम रहे हैं, बोलो हाँ है ना। रिंगा रिंगा रोजेस, डांस चल रहा है इलेक्ट्रॉन का। तो जब ये इलेक्ट्रॉन डांस कर रहे हैं तो ये कैसा मोशन कर रहे हैं? एक्सेलरेटेड मोशन। और मैंने बताया जब इलेक्ट्रॉन एक्सेलरेटेड मोशन करेगा तो ये कौन सी वेव निकालेगा? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक wave.
Electromagnetic
इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव क्या है? एनर्जी ही तो है। What is wave? Wave is the energy.
energy
समझ गए ना? वेव के फॉर्म में एनर्जी ही तो निकलती है भाई, वेव निकलेगी तो एनर्जी तो निकलेगी।
yes sir. निकलेगी।
तो जब एनर्जी निकलेगी तो सवाल उठा था कि भाई जब ये इलेक्ट्रॉन अपनी एनर्जी छोड़ता रहेगा तो एक समय आएगा कि ये चलते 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 एक दिन जाके न्यूक्लियस पे समाप्त हो जाएगा।
समाप्त
जनता जवाब चाहती है। नील्स बोर ने पूछा, रदरफोर्ड ने।
यस सर।
समझ गए? नहीं जवाब दे पाते हैं रदरफोर्ड और मॉडल खत्म हो जाता है। ठीक है, सदन में नील बोर्स के जय जयकार के नारे लगते हैं और एक नया अभिनेता,
Yes sir. सर फिर नील बोर्स भी तो चौपट हो जाता है, उसका भी लॉ फेल हो जाता है।
हाँ फेल हुआ है, मगर नील्स बोर के आगे उससे परफेक्ट लॉ देने वाला भी कोई आया नहीं है।
बहुत नहीं
आई बात समझ में जी?
yes sir.
ठीक है। तो ये जो सारा का सारा ईएम वेव, अब मैंने आपको बताया कि जब भी इलेक्ट्रॉन जो होता है डांस करेगा, एक्सेलरेट करेगा, एक्सेलरेटेड मोशन करेगा, तो क्या निकालेगा? Electromagnetic wave.
Magnetic wave
Electromagnetic wave light की स्पीड से चलती है। किसकी स्पीड से?
light
लाइट की स्पीड, स्पीड ऑफ लाइट से चलेंगी, यानी c equal to three into ten की पावर एट मीटर पर सेकंड। और इनकी जो खोज की थी भाई साहब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के बारे में सबसे पहले, एक तो होती नहीं है, कई सारी होती हैं, तो अलग-अलग लोगों ने, सात अलग-अलग लोगों ने खोज करी और इसकी खोज, इसके कंसेप्ट को वो सबसे पहले बताया था क्लार्क मैक्सवेल। किसने बताया था?
क्लर्क मैक्सवेल।
क्लर्क मैक्सवेल ने,
ये कहाँ का है सर?
ठीक है ना। ऑस्ट्रेलिया टीम के दोनों बड़े खिलाड़ी अभी भी क्लर्क भी, माइकल क्लार्क और Glenn Maxwell, उनको मिला दीजिए सरनेम को, बन जाएगा clerk Maxwell, ठीक है ना।
Michael Clarke. Clerk Maxwell वो रिटायर हो गए हैं।
चलिए, तो ये जो थे, अब ये तो नहीं पता मुझे राइट now ये कहाँ के थे, शायद देखना पड़ेगा, व्हाटएवर जहाँ के भी हों, तो इन्होंने इसका कंसेप्ट दिया था इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्योरी का।
ऑस्ट्रेलिया के।
समझ गए जी। चलिए वापस आते हैं अपने टॉपिक पे। तो दो प्रकार की वेव होती हैं, एक में मटेरियल रिक्वायर्ड है, एक में मटेरियल नॉट रिक्वायर्ड है। मटेरियल जिनमें रिक्वायर्ड है उसको हम बोलते हैं क्या? मैकेनिकल Wave, ठीक है।
Mechanical waves. Yes sir.
अब मैकेनिकल वेव भाई साहब, मैकेनिकल वेव को जरूरत किस चीज की है? मैकेनिकल वेव को मटेरियल की जरूरत है, और मटेरियल के अंदर दो चीजें होती हैं। मटेरियल के अंदर दो चीजें होती हैं जिसके कारण वेव का ट्रांसमिशन हो पाता है।
Two.
एक मटेरियल के अंदर होती है इलास्टिसिटी। क्या होती है?
Elasticity.
Elasticity होती है ना। और दूसरी होती है इनर्शिया।
Yes.
क्या होती है?
Inertia.
Inertia. Detail में जब मैं थ्योरी पढ़ाऊंगा तब आपको बताऊंगा कि इलास्टिसिटी एल एक बार आता है और इनर्शिया किस प्रकार से रोल प्ले करते हैं, ये आपको समझ में आएगा कि इलास्टिसिटी और इनर्शिया के कारण ही मैकेनिकल वेव ट्रांसमिट हो पाती है मीडियम से।
Yes sir.
Medium से ट्रांसफर होगी, एक जगह से दूसरे जगह तक जाएगी। अब मैकेनिकल वेव कितने टाइप की होती है? मैकेनिकल वेव दो टाइप की होती है। मैकेनिकल वेव दो Type की होती है।
दो type.
एक लॉन्गिट्यूडनल, कौन सी वेव है?
Longitudinal.
Longitudinal. दूसरी है ट्रांसवर्स। दूसरी कौन सी है?
Transverse.
Transverse. Mechanical wave एक है लॉन्गिट्यूडनल और दूसरी है Transverse.
Transverse.
Electromagnetic wave एक ही टाइप की होती है, ओनली ट्रांसवर्स। ओनली क्या?
Transverse.
जी हाँ। अब ये लॉन्गिट्यूडनल और ट्रांसवर्स को आपको बहुत अच्छे से समझना पड़ेगा कि लॉन्गिट्यूड और ट्रांसवर्स क्या होते हैं। ये एक आपके पास लोहे की पटरी का टुकड़ा है, रेल की लोहे की पटरी होती है ना, लोहे की पटरी का टुकड़ा, गुटका, व्हाटएवर जो मानना हो मान लो भाई, ये लीजिए।
Yes.
ठीक है भाई साहब, क्लियर है? इसके अंदर क्या है? घनघोर डेंसिटी भरी हुई है। बोलो हाँ।
Yes sir.
यहां पार्टिकल, वहां पार्टिकल, हर जगह पार्टिकल ही पार्टिकल, घना घना संसार पार्टिकलों का। मत पूछ मैं कहाँ हूं यार, यहां हर जगह पार्टिकल ही पार्टिकल है। दिख रहे हैं?
Yes sir.
Millions and trillions of particle are here. ये पार्टिकल है।
ठीक,
Yes sir.
चोट कहाँ पर की जाए इस बात का बहुत असर करता है। आइए देखते हैं। एक हथौड़ा लिया और इस हथौड़े को आ करके आपने यहाँ पे जोरदार यहाँ पे ठन, समझ गए ना, Strike करी यहाँ पे आकर के, ठीक है।
Yes.
क्या होगा यहाँ पे देखिए, क्या यहाँ पर आप कान लगा के बैठे हुए हैं तो यहाँ पर सुनाई देगा कि नहीं सुनाई देगा?
देगा।
चाहे ये दस मीटर की भी हो तो आपको सुनाई देगा कि नहीं सुनाई देगा? मतलब वेव तो ट्रांसमिट हुई है।
Sound.
अब इनका हाल देखिए इन पार्टिकल्स का, ये जो बैठे हुए हैं, ये वाला आगे वाले को धक्का मारेगा, मारेगा कि नहीं मारेगा? बड़ी जोर से। ये वाला आगे वाले को, इधर भी आगे वाले को, इधर भी आगे वाले को, ये सुनो, ये फिर ये वाला इसको मारेगा, फिर ये वाला इसको, फिर ये वाला इसको, फिर ये वाला इसको, ये वाला इसको, ये वाला इसको, ये वाला इसको, यस और नो।
Yes sir.
और ऐसे करते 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 धक्का लास्ट में पहुंचेगा। बोलिए यस और नो। थोड़ा सा लॉस होगा मानता हूँ, और लॉस क्यों ना हो, मीडियम खाता है कुछ ना कुछ एनर्जी। फिर अल्टीमेटली आपको यहाँ पर आपको कानों में सुनाई देगा ठन, यस की नो।
Yes.
तो आपने देखा यहाँ पे दो चीजें देखी आपने, वेव ट्रेवल किस तरफ कर रही है, यहाँ से लेके यहाँ, मतलब ये ट्रांसमिशन की डायरेक्शन है, बोलिए यस और नो। और वाइब्रेशन भी कहाँ हो रहा है, इधर ही तरफ हो रहा है,
Yes sir.
Yes और नो। तो अगर डायरेक्शन ऑफ वाइब्रेशन और डायरेक्शन ऑफ ट्रांसमिशन दोनों ही एक हो, दोनों ही एक हो, सेम हो, तो ऐसी वेव को बोलते हैं प्यारे बच्चों लॉन्गिट्यूडनल वेव।
Yes.
क्या बोलते हैं?
Longitudinal.
Longitudinal Yes.
बोलो, समझ में आ गया? ऐसे वेव को हम बोलेंगे लॉन्गिट्यूडनल वेव। लॉन्गिट्यूडनल वेव का मतलब अकॉर्डिंग टू द लेंथ, लंबाई के अनुदिश, लंबाई के अनुसार। ये लंबाई है इसकी, ये इसकी लेंथ है एल, और इसी के एलोंगेशन में जो वेव ट्रेवल होती है that is called longitudinal wave. समझ में आ गया?
Yes sir.
Clear हो गया? ठीक है, ये कहलाता है लॉन्गिट्यूडनल वेव, जो लेंथ के accordingly direction of transmission and direction of vibration same होती है। क्लियर? अब देखिए दूसरा सीन, ये है अपने पास में। अब इस बार हथौड़ा यहाँ पर नहीं मारना है, इस बार हथौड़ा यहाँ पर मारना है। जोर से आया हथौड़ा, दे धड़ाम से मारा भाई साहब, क्या यहाँ पर सुनाई देगा?
Yes.
कह रहा नो सर,
Yes yes.
अरे सॉरी यस सर.
फट जाएँगे कान। यहाँ पे सुनाई देगा कि नहीं सुनाई देगा? सुनाई देगा। अब बताइए पार्टिकल के वाइब्रेशन का तरीका जो होगा, ये आगे पीछे होगा या वर्टिकल प्लेन में होगा?
Vertical sir ऐसे zigzag
वर्टिकल प्लेन में, बिल्कुल जिग जैग नहीं, उसको अप एंड डाउन बोलेंगे।
up and down.
Clear हुआ ना?
Yes sir.
ऐसे ऐसे हिलेंगे कि नहीं हिलेंगे? और फिर ये वाइब्रेशन जो है, ये वाइब्रेशन इसके बाजू वाले को मिलेगा, बोलो हाँ।
Yes sir.
फिर ये वाइब्रेशन बाजू वाले को मिलेगा। ऐसे करते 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 ये वाइब्रेशन यहाँ पर पहुंचेगा। बोलिए ऐसा नो।
Yes sir.
तो वो क्या रहा है देखिए, ट्रांसमिशन तो एक्चुअली यही हो रहा है, हो रहा कि नहीं हो रहा?
Yes.
मतलब डायरेक्शन ऑफ ट्रांसमिशन या प्रोपोगेशन तो यही है, बोलो यस और no. But direction of vibration इस बार परपेंडिकुलर प्लेन में है, देख लीजिए, है कि नहीं है? ये इस तरफ है, बोलिए यस और no. Direction of vibration या डायरेक्शन ऑफ प्रोपोगेशन इस तरीके से है, है कि नहीं है? सॉरी, प्रोपोगेशन ये है, वाइब्रेशन ये है, डायरेक्शन ऑफ वाइब्रेशन। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? मतलब पिछली बार ट्रांसमिशन और वाइब्रेशन के बीच का एंगल कितने डिग्री था भाई साहब, और इस बार ट्रांसमिशन और वाइब्रेशन के बीच का एंगल कितने डिग्री है?
Zero degree. Ninety degree.
90 डिग्री। क्लियर हो गया? लेंथ के परपेंडिकुलर व्यवस्था को ही बोलते हैं ट्रांसवर्स। क्या बोलते हैं?
Trans.
ट्रांसवर्स। लेंथ के परपेंडिकुलर व्यवस्था को ही क्या बोलते हैं? ट्रांसवर्स। ठीक है,
Yes sir.
तो ऐसी वेव जिसमें direction of vibration and direction of propagation एक दूसरे के क्या हो, परपेंडिकुलर हो, ऐसी वेव को हम क्या बोलते हैं? ट्रांसवर्स वेव। कौन सी वेव बोलते हैं?
Transverse. Transverse.
समझ में आया बच्चों? तो ये जो वेव कहलाती है जिसमें direction of vibration and direction of propagation एक दूसरे के परपेंडिकुलर हो, इसको हम बोलते हैं ट्रांसवर्स वेव।
Yes.
फ्रॉग देखा, मेढक
Yes sir.
ऐसे चलता है, आ गया। ये देखिए, ये है डायरेक्शन ऑफ प्रोपोगेशन, यस और नो, और ये डायरेक्शन ऑफ वाइब्रेशन है, बोले यस और नो। उछल के चलता है ना ऐसा, ऊपर कूद के आ गया ना। तो ये डायरेक्शन ऑफ वाइब्रेशन थी और ये डायरेक्शन ऑफ प्रोपोगेशन थी। बोलिए कितना था एंगल? 90 डिग्री। क्लियर हो गया? तो वो जो उसका पैटर्न है वो किसको शो करेगा? ट्रांसवर्स वेव को। क्लियर हो गया?
Yes.
किस वेव को शो करेगा?
Trans.
ट्रांसवर्स वेव को। एनी प्रॉब्लम?
No sir.
तो दो प्रकार की वेवें मैंने आपको बता दी। मैंने सबसे पहले आपको ये बताया कि वेव्स क्या होती हैं। वेव्स के बाद मैंने आपको टाइप बताया कि वेव्स जो होती हैं दो प्रकार की होती हैं, मैकेनिकल वेव और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव। मैकेनिकल वेव जो होती हैं जो मीडियम की रिक्वायरमेंट करती हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जो मीडियम की रिक्वायरमेंट नहीं करती हैं। मैकेनिकल वेव आपके डिस्टर्बेंस के टाइप के हिसाब से दो प्रकार का हो सकता है, लॉन्गिट्यूडनल भी हो सकता है और ट्रांसवर्स भी हो सकता है।
Transverse.
ट्रांसवर्स भी हो सकता है, लॉन्गिट्यूडनल भी हो सकता है, ट्रांसवर्स भी हो सकता है। और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव हमेशा ट्रांसवर्स होगी, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव हमेशा ट्रांसवर्स होगी।
Transverse.
ठीक है, लॉन्गिट्यूडनल वेव मैंने बता दिया कि क्या होती है, मैंने आपको ट्रांसवर्स वेव बता दी मैंने क्या होती है। अब थोड़ी सी बात कर लेता हूं, दो प्रकार की मैं आपको लॉन्गिट्यूडनल वेव दिखा रहा हूं। मैकेनिकल वेव, कौन सी वेव दिखा रहा हूं?
Mechanical.
मैकेनिकल वेव दो प्रकार की दिखा रहा हूं मैं आपको। मैकेनिकल वेव में दो प्रकार की वेव्स भी होती हैं, जानते हैं आप, एक लॉन्गिट्यूडनल और एक ट्रांसवर्स। एक प्रैक्टिकल वेव बता रहा हूं, नंबर वन साउंड वेव। कौन सी वेव भाई साहब?
Sound.
साउंड वेव। तो साउंड वेव जो है Sound wave is a pressure wave, sound wave is a pressure wave.
Pressure.
जी हाँ, ये प्रेशर की थ्योरी से चलती है साउंड वेव।
Yes sir. तभी साउंड सर पहुँच पाता ना एक छोर से दूसरे छोर।
सब क्लियर होगा।
Pressure.
ये देखिए भाई साहब,
Yes sir.
ठीक, ये साउंड निकला, ये भाई आँख है आपकी जो हंस दी है आप, ठीक है ना। ये साउंड निकला यहाँ से मुँह से, Clear है।
Yes sir.
जैसे साउंड निकलता है तो प्रेशर डिफरेंस क्रिएट होता है, किसमें? एटमॉस्फेयर में। एटमॉस्फेयर में हवा है, पार्टिकल है, Atmosphere में क्या क्रिएट होगा?
Yes sir.
प्रेशर। तुम्हारे पर्टिकुलर यहाँ से गले से क्या क्या होते हैं, लर्निक्स वर्निक्स जो होते हैं, उन्होंने लैरिंग्स वगैरह वो बना करके उन्होंने पर्टिकुलर फ्रिक्वेंसी, आपके गले में जो फ्रिक्वेंसी है वो आपके गले में जो फ्रिक्वेंसी रेंज बैठती है वो 20 से लेकर के 20 किलो हर्ट्ज, बीस हजार हर्ट्ज तक का साउंड आप क्रिएट कर सकते हो।
Larynx larynx.
समझ गए ना?
Yes.
इतने प्रकार के साउंड आप क्रिएट कर सकते हैं। ये ऑडिएबल साउंड है। कैसा साउंड है?
Audible.
Audible sound है। तो आपने एक पर्टिकुलर फ्रिक्वेंसी इसमें से बोली का। अब का जो है वो सिंगल फ्रिक्वेंसी नहीं है। सिंगल फ्रिक्वेंसी की जो साउंड होती है उसको टोन बोलते हैं। क्या बोलते हैं?
Tone.
Tone. जो कस्टमर केयर से फोन लगाते समय आपको सुनाई देती है। हिंदी में जानकारी के लिए एक दबाएँ, अंग्रेजी में जानकारी के लिए दो दबाएँ, है ना। मराठा माझे जानकारी चालू तो तीन दाबो, ठीक है ना। ये जो बोलती है, क्यों? क्योंकि भाई उसको पता रहता है, टोन सेट रहता है, उसको भी रिकॉग्नाइज हो जाता है कि इसने वन वाला टोन दबाया है। उसको नहीं दिखता है यहाँ से, कोई कैमरा थोड़ा लगा कि हाँ भैया वन वन उन्होंने प्रेस किया है। एक हर टोन की वैल्यू पता है, हर टोन की फ्रिक्वेंसी पता है। तो आपको किससे मेजर करते हैं? वो फ्रिक्वेंसी से। किससे मेजर करते हैं?
Frequency.
समझ गए ना? तो सिंगल साउंड को क्या बोलते हैं? टोन। क्या बोलते हैं?
Tone.
मगर जो आप का बोल रहे हो, ये सिंगल साउंड है कि बहुत सारे साउंड है इसमें?
Single sound.
अरे कहाँ सिंगल साउंड है, बहुत साउंड है।
कैसे?
आप महसूस करो बोल करके, क अ लास्ट में आ जाता है।
क।
हाँ, पहले जब उठाते हो तब तब कुछ नहीं रहता, फिर एकदम से का उठता है, फिर लास्ट में भी अ आ जाता है।
दो साउंड है। क।
तो ये तो मेरी जानकारी के बेस में मैं बोल रहा हूं कि इसमें दो तीन साउंड दिख रहे हैं, पता नहीं कितने साउंड होंगे। समझ में आ गया? तो काफी सारे साउंड हैं। और जब आप खा बोलते हो तो का भी आता है और हा भी आता है और शुद्ध में कुछ खा भी आता है, तो काफी सारे साउंड हैं। ये नो? तो ये टोन नहीं है, ये टोन नहीं है। तो मैं क्या कह रहा था, काम की बात करते हैं भाई। जैसे आपने यहां से साउंड निकाला, ये प्रेशर डिफरेंस क्रिएट हुआ, यहां पे हाई प्रेशर जोन क्रिएट होगा। क्या होगा बेटा?
High pressure.
High pressure zone होगा कि नहीं होगा? और आगे का हाई है, पीछे का लो प्रेशर जोन है। पीछे का क्या है?
Low pressure.
Low pressure zone है। ये जो हाई प्रेशर जोन यहां तक दिख रहा है, इसको बोलते हैं, ये जो एयर यहां की दब जाती है, इस रीजन को बोलते हैं कंप्रेशन। क्या बोलते हैं?
कंप्रेशन
और ये जो लो प्रेशर जोन है इसे बोलते हैं रेयर फ्रैक्शन। क्या बोलते हैं?
रेयरफ्रैक्शन
समझ गए? मतलब यहाँ पर एक तरीके से मीडियम का गाढ़ा होना और यहाँ पर मीडियम का यहाँ हल्का होना। क्लियर हो गया ना? कंप्रेशन, रेयरफ्रैक्शन। अब ये कंप्रेशन इसको धक्का देगा आगे वाले को, बोलो हाँ, तो यहाँ पे कंप्रेशन चल के यहाँ आ जाएगा और रेयरफ्रैक्शन आगे पहुँच जाएगा। क्लियर हो गया? ये हो जाएगा कंप्रेशन यहाँ। तो जो वेव होगी कंप्रेशन और रेयरफ्रैक्शन के माध्यम से जा करके किसी के कान में जब टकराएगी तो ये कंप्रेशन जाते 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 एक समय आएगा कि वो कंप्रेशन यहाँ पर ट्रेवल होगा। बोलो हाँ है ना? और इस कंप्रेशन में फ्रिक्वेंसी बैठी हुई है। सबसे पहले तुमने का बोला था तो आगे गया था का पहली फ्रिक्वेंसी, फिर माँ बोला था तो माँ, और फिर ला बोला था तो आएगा ला। तो ये लमक नहीं है, पीछे से देखो कान में पहले का फिर माँ जा ला, कमल, क्या आएगा?
कमल कमल नमक
कमल। ठीक है, तो इसके कान को जो ईयर ड्रम लगा हुआ है, ईयर ड्रम, ईयर ड्रम, तो ईयर ड्रम जो होता है बिल्कुल जैसे फ्रिक्वेंसी हमारा मुँह बोलता है उसी का उल्टा काम करता है, वो उस फ्रिक्वेंसी को रिप्रोड्यूस करता है। क्या करता है? रिप्रोड्यूस। जैसे तुम अपने मोबाइल की तार लगा करके बूफर में लगा देते हो तो तुम्हारे मोबाइल से फ्रिक्वेंसी वाला करंट जाता है और वो बूफर में वही गाना बजेगा। हाँ या ना? क्लियर हो गया? उससे थोड़े नहीं जाएगा का खा का घा अंगा, तो क्लियर? तो ये जाएगा।
सर सर जो वूफर और साउंड बॉक्स के जो मतलब वो वॉइस रहती है जब वो आवाज़ निकालते हैं सर वो उनकी आवाज़ें जब फट जाती है तो वो सर वेव के करेक्ट तौर पे पहुँचना ना ये कहना
नहीं नहीं, वो आवाज़ फट जाना का अंदर जो उसके ड्रम वगैरह रहते हैं वो फट जाते हैं तो आवाज़ तो पहुंचेगी, मगर पर्टिकुलर फ्रिक्वेंसी जो जनरेट करनी थी उतनी नहीं हो पाई।
yes sir
समझ गए?
ear drum
अब हाँ, ईयर ड्रम नहीं, उसका ऑडियो बॉक्स का ड्रम जो होता है कि लगा होता है उसमें, ठीक। तो ये बेटा ये इसमें जा करके बिल्कुल सेम सेंसेशन क्रिएट करेगा और बंदे को वही सुनाई देगा जो यहाँ ने बोला। तो कंप्रेशन और रेयरफ्रैक्शन के माध्यम से ये वेव मीडियम में ट्रेवल कर गई। आई बात समझ में ना? तो आप देख रहे हैं वाइब्रेशन भी यही हो रहा है और प्रोपोगेशन भी यही हो रहा है। ये सुनो, तो ये कौन सी वेव है? लॉन्गिट्यूडनल वेव है। कौन सी वेव है? आई बात समझ में ना? तो साउंड मैकेनिकल वेव का पहला तरीका मैंने दिखाया लॉन्गिट्यूडनल वेव। अब मैकेनिकल वेव का दूसरा तरीका देखिए, यहाँ पर एक डोरी लगा दीजिए, क्लियर है? और यहाँ पर एक जोरदार इसमें आप जिंग दे दीजिए, प्लग कर दीजिए इस डोरी को। अब जैसे ही आप प्लग करेंगे तो ये डिस्टर्बेंस यहाँ से होते हुए कभी किसी हाथ में दोस्त को रस्सी पकड़ा दीजिए, एक एंड पर खड़े कर दीजिए, समझ गए ना? और फिर यहाँ से इसको जोरदार तरीके से, वो पुलिस वाली ट्रेनिंग हुआ करती है, रस्सा पकड़ के करा करते हैं, रे सुल्तान, समझ में आया ना? और फिर यहाँ पर उसको इस तरीके से करेंगे तो ये यहाँ से ये जो छल्ले बनेंगे, क्लियर हो गया ना? हम्म।
क्लियर है? तो ये पल्स यहाँ से ट्रेवल होकर के यहाँ जाएँगे। बोलो यस और नो?
यस
ओके, तो ये जो आपको पल्स दिख रहे हैं ये किसके बने हैं? ये ये इसी के तो बने हैं, डोरी के ही तो बने हैं। डोरी का मटेरियल ऊपर नीचे हुआ कि नहीं हुआ? तो यहाँ पर देखिए ट्रांसमिशन तो ये है, है कि नहीं है, बट वाइब्रेशन क्या है, अप एंड डाउन है कि नहीं है बताइए।
है।
तो ये कौन सी वेव है बताइए? ट्रांसवर्स। कौन सी वेव है ये?
Transverse.
तो अब बच्चों आप समझ चुके हैं कि ट्रांसवर्स वेव क्या होती है और लॉन्गिट्यूडनल वेव क्या होती है। जो लेंथ के अकॉर्डिंगली चले उसको लॉन्गिट्यूडनल वेव बोलते हैं, और जो लेंथ के परपेंडिकुलर जिसमें वाइब्रेशन हो, वाइब्रेशन का कमाल है, अगर वाइब्रेशन लेंथ के अकॉर्ड में हो तो that is called longitudinal wave, अगर वाइब्रेशन लेंथ के परपेंडिकुलर हो तो उसको हम बोलते हैं क्या बेटा? Transverse wave. अच्छे समझ में आया? तो पहला सवाल इस चैप्टर का जो आपका है उस तरफ देके चलते हैं। पहला सवाल, what should be the characteristics of a medium for propagation of wave through it? किसी मीडियम के अंदर प्रॉपर्टी क्या होनी चाहिए? Answer, elasticity and inertia. Elasticity और इनर्शिया होनी चाहिए, क्योंकि अगर मीडियम के अंदर इलास्टिसिटी नहीं होगी तो पार्टिकल आगे जाने के बाद फिर अपनी जगह पे वापस नहीं आएगा। क्लियर हो गया ना? ठीक है ना? और इनर्शिया के कारण ही पार्टिकल को फोर्स रियलाइज होता है। क्या रियलाइज होता है?
Force.
फोर्स रियलाइज होगा। मोशन में आएगा तो मोशन में ही रहेगा और रेस्ट में है तो रेस्ट में ही रहेगा, उसको ब्रेक करने के लिए आपको फोर्स लगाना पड़ेगा। Next, what are the sources of electromagnetic wave? मैंने बता दिया इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव कहां से स्टार्ट होगा? डांसिंग चार्ज से। कहां से स्टार्ट होगा?
Dancing charge.
यस, सो डांसिंग मतलब ऑसिलेटरी, डांसिंग मतलब ऑसिलेटरी, या उसी को कह दो एक्सेलरेटेड चार्ज।
Oscillate.
किससे?
Accelerate.
तो electromagnetic waves are produced by oscillatory और accelerated charge particle. Accelerated charge particle भूल जाए तो मेरी कहानी याद आ जानी चाहिए, रदरफोर्ड वाली याद आ गया?
Yes sir.
इलेक्ट्रॉन घूम रहे थे, ऑसिलेटरी चार्ज था, एक्सेलरेटेड चार्ज था, बिल्कुल सही बात है।
हाँ हाँ। Yes sir. Yes sir. Yes sir.
Any problem?
No sir time हो गया।
यस। तो ठीक है, आज हमने यहाँ इंट्रोडक्टरी लेक्चर इसका कंप्लीट किया है बच्चों। ये चैप्टर आराम से मैं कराऊंगा क्योंकि ये चैप्टर जो है क्लास ट्वेल्थ में आपकी ज़बरदस्त मदद करेगा। क्लास ट्वेल्थ में इसका बड़ा भाई आपको आने वाला है, है ना, जिसका नाम रहेगा वेव ऑप्टिक्स। क्या नाम रहेगा?
Wave optics.
Wave optics. और आप किसी भी बच्चे से ट्वेल्थ क्लास से पूछिए कि भाई साहब वेव ऑप्टिक्स बनती क्या, वो चुप हो जाएगा, क्योंकि क्लास ट्वेल्थ का सबसे ज़्यादा डिफिकल्ट टॉपिक जो लगता है वो कौन सा है?
Wave optics.
Wave optics. क्योंकि जिन बच्चों से वेव नहीं बनती है एलेवेंथ क्लास की, उनको वेव ऑप्टिक्स नहीं बनती है। तो वेव के पूरे कंसेप्ट भाई साहब वहां पर वेव ऑप्टिक्स में लगेंगे।
एम्पलीट्यूड, फ्रिक्वेंसी, वेवलेंथ, इनकी हम बड़ी गजब समझ डेवलप करेंगे फेज डिफरेंस की। फिर वहाँ पर जा करके हम लोग ट्वेल्थ क्लास में इसका और बड़ा यूज़ करेंगे। ये जो आप देख रहे हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, ये भी ट्वेल्थ क्लास में आएगा। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में आपके पास एक बड़ा सात वेव्स का पूरा का पूरा पैकेट मिलेगा, सात वेव्स, जिसमें सबसे पहले स्टार्ट होगी रेडियो वेव। कौन सी वेव होगी? रेडियो वेव, जिसके कारण आप वॉकी टॉकी यूज करते हैं। और लास्ट में आएगी गामा वेव। कौन सी वेव?
Gamma
गामा वेव, जो खतरनाक होती है बहुत ज़्यादा, जिससे चट्टान की चट्टानें काट दी जाती हैं। अल्ट्रा हाई फ्रिक्वेंसी होती है इसकी, समझ गए? यस, इसकी लेज़र ऐसे पहाड़ों को काट देती है, इतनी तेज वेव हुआ करती है। ये सबसे हल्की होती है। और इसी के बीच में आपकी बैठी हुई है इंफ्रारेड। कौन सी बैठी है? इंफ्रारेड के बाद विजिबल। कौन सी बैठी है? विजिबल के बाद बैठी हुई है आपकी अल्ट्रा वायलेट। कौन सी बैठी है?
ultraviolet
अल्ट्रा वायलेट। अल्ट्रा वायलेट के बाद बैठी है एक्सरे।
X-ray X-ray
कौन सी बैठी है? एक्सरे। एक और बच गई भैया, माइक्रोवेव। कौन सी वेव?
microwave
माइक्रोवेव। तो ये पूरा का जो पूरा पैकेट आप पढ़ने वाले हैं, इसको बोलते हैं हम स्पेक्ट्रम। क्या बोलते हैं?
spectrum
जी हाँ, ये कहलाता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का स्पेक्ट्रम। ये कहलाता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का स्पेक्ट्रम। ठीक है, जब कोई कंपनी हमारे यहाँ टेलीकॉम कंपनी आती है व्यापार करने के लिए, वोडाफोन आ गया इंडिया। कौन आ गया है?
Vodafone
वोडाफोन। वोडाफोन इंडिया आ चुका है, जियो आ चुका है। तो जियो जो होता है वह गवर्नमेंट से रेडियो वेव का स्पेक्ट्रम लेता है। रेडियो वेव का क्या लेता है?
spectrum
स्पेक्ट्रम। सबसे पहले रेडियो वेव है। अब मान लो रेडियो वेव का रेंज फैला हुआ है इंडिया में, जो रेडियो वेव है, रेडियो वेव का जो रेंज फैला हुआ है, समझ गए ना, तो उसमें अलग अलग स्पेक्ट्रम खरीदे जाते हैं। मान लीजिए रेडियो वेव की जो में 2000 तुम्हारे पास जीरो से लेकर के 2000 तक की क्षमता है, ठीक है ना, तो वोडाफोन कहेगा एक काम करिए, मुझे आप जीरो से लेकर के 10 दे दीजिए, मेरे से आप 15 करोड़ ले लीजिए, 15,000 करोड़, मैं अपना टेलीकॉम इसमें सेट करूंगा, ठीक। आगे वाले दूसरा अगला अगला बैंड खरीद लेंगे। तो ये जो होता है इसको बोलते हैं फ्रिक्वेंसी बैंड। क्या बोलते हैं इसको?
frequency band frequency
क्या बोलते हैं? फ्रिक्वेंसी बैंड। आप अपने मोबाइल में कभी एफएम चलाइएगा, आपका जो मोबाइल का एफएम होगा वो 90 से लेकर के 120 मेगा हर्ट्ज के बीच में चलेगा। इसी के बीच में आपका एफएम चलेगा, इसके बाहर नहीं चलेगा, क्योंकि इसके ऊपर कोई दूसरे वालों ने ले रखा है। हो सकता है उसके ऊपर इंटरनेट चल रहा हो, हो सकता है उसके ऊपर कुछ और चल रहा हो, समझ गए ना। तो सबके बैंड होते हैं अलग अलग। रेडियो वालों ने अलग बैंड ले रखा है, एफएम वालों ने अलग बैंड ले रखा है, ठीक है ना।
sir FM
फ्रिक्वेंसी मॉड्यूलेशन उसका नाम है एफएम यार, ये जो बाजा बजता है यार, ये हाँ रेडियो बजता है, उन लोग को भी बैंड होते ना।
रेडियो।
चलिए, तो ये बड़ी बड़ी इंटरेस्टिंग बात है बच्चों, ये मैंने आपको बताई क्योंकि ये ज़िंदगी में आपको ये चैप्टर बहुत आगे आ, काम में देगा और खासकर ट्वेल्थ में काम में देगा। तो ट्वेल्थ में आपको काफ़ी चीज़ें इसके बारे में पता चलेंगी, बट फिलहाल हमको आज के चैप्टर में यहीं तक कंक्लूड करना है। मैकेनिकल वेव के हमने टाइप पढ़ा दिए आपको, दो प्रकार के टाइप होते हैं, एक है लॉन्गिट्यूड, एक है ट्रांसवर्स, और दूसरी जो वेव होती है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, वो ट्रांसवर्स ही होती है। थैंक यू सो मच आज के लिए, धन्यवाद।